मैं मीना प्रवेश चौहान आपका स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel Kavita Sangrah में। आप सभी को Ganesha chturathi की हार्दिक शुभकामनाएं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे गणेश स्थापना के लिए भगवान गणेश की मूर्ति का चयन करते समय ध्यान देने योग्य बातें। तो चलिए शुरू करते हैं। Ganesha chturathi आने ही वाली है। Ganesha chturathi पर हम भगवान गणेश की मूर्ति घर में स्थापित करते हैं। जब कभी भी हमें घर में स्थापित करने के लिए भगवान गणेश की मूर्ति लेनी हो तो हमें कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि भगवान गणेश की कैसी मूर्ति अपने घर में स्थापित करें और साथ ही आप सबको बता दूं कि भगवान गणेश की कैसी मूर्ति घर में स्थापित नहीं करनी चाहिए, उसकी वीडियो हमारे चैनल पर आ चुकी है। आप उसे ध्यान से देखें और सुनें ताकि मूर्ति स्थापना से संबंधित कोई भी गलती आपसे ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। पहले मूर्ति है मिट्टी से बनी Ganesha ki murti. गणेशा जी की मिट्टी से बनी हुई मूर्ति बहुत शुभ मानी जाती है। प्लास्टर आदि से बनी हुई मूर्ति हमें कभी भी स्थापित नहीं करनी चाहिए। दूसरी मूर्ति है गणेशा की बैठी हुई मूर्ति। गणेश स्थापना में गणेश जी की ऐसी मूर्ति की स्थापना करें जिसमें भगवान गणेश बैठे हुए हों। ये बहुत शुभ मानी जाती है। ऐसी मूर्ति घर में लाने से भगवान गणेश सही मायने में आपके घर में विराजमान होते हैं। घर में धन का स्थायी निवास होता है। तीसरी मूर्ति है गणेश जी की सूंड की दिशा। गणेश जी की सूंड जिस मूर्ति में बाईं तरफ हो वही मूर्ति घर में स्थापित करनी चाहिए। दाईं दिशा की तरफ सूंड वाली मूर्ति दक्षिण विमुखा होती है। चौथी ऐसी मूर्ति जो खंडित ना हो। गणेश जी की मूर्ति लेते समय ध्यान दें कि मूर्ति कहीं से भी टूटी हुई ना हो। खंडित हुई मूर्ति कभी भी स्थापित नहीं करनी चाहिए, ये अशुभ माना जाता है। पांचवी मूर्ति है जिसे हम गणेश स्थापना में प्रयोग कर सकते हैं। ऐसी मूर्ति जिसमें गणेश जी के एक हाथ में अंकुश हो, एक हाथ में दंत हो, एक हाथ में लड्डू और एक हाथ आशीर्वाद देते हुए मुद्रा में होना चाहिए। छठी मूर्ति है गणेश जी मूषक के साथ। भगवान गणेश अपने वाहन मूषक के बिना कहीं भी नहीं जाते, इसलिए उनकी स्थापना करते समय ध्यान रहे कि ऐसी मूर्ति की ही स्थापना करें जिसमें भगवान गणेश के साथ मूषक अवश्य हो। सातवीं मूर्ति है गणेश भगवान की मुकुट धारण किए हुए वाली मूर्ति। हमेशा गणेश भगवान की ऐसी मूर्ति ही स्थापित करनी चाहिए जिसमें भगवान गणेश ने मुकुट धारण किए हुए हो। भगवान गणेश की मूर्ति खरीदते समय रंग का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। भगवान गणेश की मूर्ति सफ़ेद और सिंदूरी रंग की बहुत ही शुभ मानी जाती है। भगवान गणेश जी की स्थापना की दिशा भी बहुत महत्वपूर्ण होती है। अपने घर के ईशान कोण में गणेश जी की स्थापना करें।
घर की उत्तर पूर्व दिशा में ही गणेश जी की स्थापना करें। आठवीं ऐसी मूर्ति जिसकी आपको Ganesha chturathi के दिन स्थापना जरूर करनी चाहिए। गणेश जी को भालचंद्र भी कहा जाता है। गणेश जी की ऐसी मूर्ति की पूजा करनी चाहिए जिनके बाल यानी ललाट पर चंद्रमा बना हो। भगवान गणेश का मुख कभी भी दक्षिण दिशा की तरफ नहीं होना चाहिए। गणेश जी को प्रतिदिन दूर्वा घास जरूर समर्पित करें। गणेश जी की मूर्ति में उनके गले में जनेऊ जरूर होना चाहिए। ऐसी मूर्ति बहुत ही शुभ मानी जाती है। आशा करती हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।